जहन दोस्तों, दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलपेर यूट्यूब चैनल में दोस्तों, जेशियोज और यानि की जूनियर कमिशन ओफसर्स और अधर रेंक्स आर्मी के और उनके समकच चैनल एरफोर्स के हों, नेवी के हों, इंडियन कोस्ट गार्ड के हों, बी आरो, ग्रीफ, सेंट्रल आर्मीड पॉलिस फोर्स यानि सारे के सारे जितने भी अफसर रेंक्स के नीचे के जवान हैं, उनके लिए State Bank of India की तरफ से अब वो फैसलिटी लागू कर दे गई है, जो अब तक सिर्फ और सिर्फ अधकारियों को अफसर्स को मिलती थी और ये सुब्दा लागू हुई है दोस्तों, 1st April 2022 से क्या इसका क्लासिफिकेशन है, क्या इसमें कंसेशन मिलेगा, क्या सुब्दा है, किस तरीके से है, वो देखे दोस्तों, आप इस SBI के लेटर के माध्यम से जैसा कि आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं, ये State Bank of India का ओफिशिल पेज है, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, डिफेंस सेलरी पैकेज की, इसमें आप देख रहे हैं, ये आर्मी के लिए, नेवी, एर फोर्स, आपके सामने ग्रीफ, जनरल रिजर्ब, इंजिनिरिंग फोर्स बी आरो, आसाम राइफल्स, इन सब के लिए हैं, इसमें पैकेज, जो DSP पैकेज हैं, इसके जो इंप्लोईज हैं, उनको तीन केटेगरी में बाटा गया है, पहली केटेगरी है दोस्तो, गोल्ड सेलरी पैकेज, एकाउंट होल्डर, जिसमें जेशियो और अधर रिंग सा इसमें बाटा गया है, यानि डाइमंड सेलरी एकाउंट होल्डर और प्लेटिनम सेलरी एकाउंट होल्डर को, बैंक के अंदर जो लोकर्स की फैसलिटी है, उनको कंसेशनल रेट पर देता था, जेशियो ओवार्स के लिए ये कंसेशन की फैसलिटी नहीं थी, अब इसको जेशियो ओवार्स के लिए भी इस्टेट बैंक आफ इंडिया ने लागू कर दिया है, उसके संदर में इस्टेट बैंक आफ इंडिया की तरफ से एक E-Circular जारी किया गया है, तो दोस्तों ये आपके सामने SBI का E-Circular है, जो की 7th अप्रेल 2022 को जारी किया गया है, और यह यहां पर यह DSP account holders के बारे बता गया है, अब यहां देखिए आपके सामने, यहां पर जो concession की बात कहीं यह 25% यह platinum salary account holders के लिए है, और 15% का जो concession है वो दोस्तों diamond salary account holders के लिए है, और अब इन्हों ने the competent authority has approved concession of 10% in annual locker renter with effect from 1st April 2022, और यह किन के लिए? गोल salary package account holders के लिए, यहांनि जेशियो और जवान के लिए, तो अब जेशियो और जवानों को जिनके पास already locker facility ले रखिया है, वो 10% का concession ले सकते हैं, और जिनों ने facility का इस्तेमाल करना हैं, लेना हैं, वो भी 10% concession के साथ यह facility avail कर सकते हैं, और दोस्तों locker का जो rent होता है, उसका जो किराया होता है, वो locker के size और city के हिसाब से अलग-अलग होता है, यह सभी जगे, सभी locker का किराया एक नहीं होता है, जैसी city है, जितना locker का आप size लोगे, उसका जो किराया बनता है, उस पर आपको 10% concession मिल जाएगा, अब यह facility चालू हो गई है, जो अब से पहले नहीं थी, तो दोस्तों यह थी जानकारी आज की इस वीडियो में, और जो भाई पहली बार हमारे चैनल को बिजट कर रहे हैं, चैनल को subscribe जरूर कर लें, और bell icon को जरूर दबाएं, ताकि हर आने वाली नई वीडियो की notification सबसे पहले आप तक पहुँचे, तो फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में, जब तक के लिए दोस्तों जैहिंद, जै बारत!